वेल दोस्तों, स्वागत है Askdot के एक और नए एपिसोड में, और इसमें आप लोगों ने जो क्वेश्चन पूछे थे उन सब का रिप्लाई आपको देखने को मिल जाएगा। उसी के साथ सब पे क्वेश्चंस का रिप्लाई मैंने दिया है। अगर किसी का क्वेश्चन छूट जाता है तो वो जा कर के उसी कम्युनिटी पोस्ट को चेक कर लेना, वहाँ पर आपको आपका रिप्लाई कमेंट बॉक्स में देखने को मिल गया होगा। क्योंकि क्वेश्चन बहुत ज़्यादा होते हैं और कुछ क्वेश्चन रिपीटेड होते हैं तो उनको हम लोग यहाँ से हटा देते हैं, लेकिन वहाँ पर आपको रिप्लाई देखने को मिल जाता है कम्युनिटी बॉक्स में ही। सो वीडियो काफ़ी इंटरेस्टिंग होने वाला है। वेल, जो भी डाउट्स होंगे आप फिर से कमेंट कर देना, आपको रिप्लाई देखने को मिल जाएगा। बस आपसे रिक्वेस्ट है, नीचे आपको लाल कलर का बटन मिलेगा, सब्सक्राइब कर लेना और साथ में वीडियो को लाइक कर देना। सो चलिए without wasting any more time let's get started. Literally दोस्तों, बात की जाए सबसे पहले क्वेश्चन की, वो पूछा गया है जैक हार्पी जी की तरफ से, Realme 7 Pro में Realme UI 2.0 stable update कब आएगा? सर जी, Realme 7 Pro में आपको जो स्टेबल अपडेट है Realme UI 2.0 का, ऑफिशियल कोई डेट तो नहीं है, लेकिन एक्सपेक्टेड है कि मार्च एंड तक आपको Realme 7 Pro में Realme UI 2.0 का स्टेबल अपडेट मिल जाएगा। बात करें अगले क्वेश्चन की, वो पूछा गया है ट्रिपल नाइन जी की तरफ से, और वो पूछते हैं कि Realme 5i update कब आएगा? सर जी, Realme 5, 5S, 5i का जो अपडेट है आपको एंड ऑफ मार्च तक इन तीन डिवाइसेस में आपको Realme का जो मार्च का अपडेट है वो देखने को मिल जाएगा। बात करें अगले क्वेश्चन की, वो पूछा गया है चिराग आहूजा जी की तरफ से, Realme C2 में नेक्स्ट अपडेट कब आएगा? एंड ऑफ मार्च तक आपको Realme C2 में जो मार्च का अपडेट है वो देखने को मिल जाएगा। बात करें नेक्स्ट क्वेश्चन की, तो प्राथम कुशवाहा जी पूछते हैं Realme 7 फरवरी सिक्योरिटी अपडेट कब आएगा? ये आपको मार्च 20 तक देखने को मिल जाएगा फरवरी सिक्योरिटी पैच के साथ। बात करें अगले क्वेश्चन की, तो मलेक सेम अली जी पूछते हैं भाई Realme का एंटीवायरस और क्लीनर Realme UI 1.0 के लिए भी मिलेगा कि नहीं? सर जी 110% Realme UI 1.0 के लिए भी आपको जो Realme का एंटीवायरस और क्लीनर है वो देखने को मिलेगा। बात करें अगले क्वेश्चन की, वो पूछा गया है DNS gaming जी की तरफ से, Realme 6i 2.0 में एप्लीकेशन इंस्टॉल नहीं हो रही। सर जी, मैंने भी Realme 6i में Realme UI 2.0 का अपडेट किया है, मुझे कोई भी ऐसा बग देखने को नहीं मिला। मैं जो भी सिस्टम एप्लीकेशन इंस्टॉल कर रहा हूँ इंस्टॉल हो रही है, और कोई भी एप्लीकेशन थर्ड पार्टी इंस्टॉल कर रहा हूँ इंस्टॉल हो रही है। वेल, आप लोग जो भी एप्लीकेशन इंस्टॉल कर रहे होंगे वो शायद सपोर्टेड नहीं करती होगी आपके डिवाइसेस में, लेकिन Realme UI 2.0 में ऐसा कोई बग नहीं है। करें अगले क्वेश्चन की, वो पूछा गया है ऋषिक वर्मा जी की तरफ से, भाई नार्जो 10 में UI 2.0 कब आएगा और नार्जो 10 के लिए कोई कस्टम रोम है या नहीं? तो सर जी को अभी तक नार्जो 10 के लिए कोई भी कस्टम रोम अवेलेबल नहीं है, और 2.0 बीटा यूज़र को मिल गया है, और जो नॉर्मल यूज़र है उनको मार्च एंड तक देखने को मिल जाएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन मोहम्मद अरमान जी की तरफ से, हेलो नीतीश ब्रो, इस बार क्वेश्चन जरूर पिक करना, रियलमी 3 में मार्च मंथ का अपडेट कब तक मिलेगा और क्या-क्या फीचर्स मिलेंगे? सर जी रियलमी 3 में मार्च का अपडेट आपको एंड ऑफ मार्च तक मिलेगा और फीचर्स की बात करें तो नॉर्मल सिक्योरिटी अपडेट होगा, इसमें आपको सिक्योरिटी पैच मिलेगा, फीचर्स कोई भी ऐड नहीं होगा, बस यहाँ पर रियलमी बग्स फिक्स कर देगा और सिस्टम की स्टेबिलिटी और परफॉर्मेंस को थोड़ा इंप्रूव करेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन सुमित कुमार जी की तरफ से, रियलमी 6 प्रो में स्टेबल अपडेट कब आएगा भाई बता दो। रियलमी 6 प्रो के स्टेबल अपडेट की कोई ऑफिशियल इन्फॉर्मेशन नहीं है, लेकिन एक्सपेक्टेड बात करें तो अप्रैल मिड तक आपको रियलमी 6 प्रो में जो स्टेबल अपडेट है U I 2.0 and Android 11 का वो देखने को मिल सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन रोशन राज जी की तरफ से, रियलमी 2 प्रो में अपडेट नहीं आएगा क्या? सर जी अपडेट आएगा और मार्च के मंथ में आपको रियलमी 2 प्रो में जो अपडेट है वो देखने को मिल जाएगा। वेल एंड ऑफ मार्च तक यहाँ पर कुछ लीक्स आ रही हैं, सो आप लोग वेट कीजिए, एंड ऑफ मार्च तक आपको रियलमी 2 प्रो में अपडेट देखने को मिल जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन कार्तिक विजोरिया जी की तरफ से, हेलो भाई love you love you, Realme X2 में U I two dot update के बाद बहुत लैग और पुअर रैम मैनेजमेंट है, ये कब फिक्स होगा? सर जी जब स्टेबल अपडेट आएगा ये फिक्स हो जाएगा। और इनका सेकंड क्वेश्चन है, भाई मैंने phone manager app manually update किया है, क्या मुझे कंपनी आएगा तो वो अपडेट भेजेगा? जी सर जी, जो भी आपको अपडेट आएंगे वो आपको आपके डिवाइस में भी देखने को मिलेंगे ही मिलेंगे, चाहे आपने मैन्युअली ही क्यों ना अपडेट किया हुआ हो।
Well,
दोस्तों इतना ही इस वीडियो में, I hope आपको वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर देना, नीचे आपको लाल कलर का बटन मिलेगा, सब्सक्राइब कर लेना। और फ्यूचर में अगर आपको इस टाइप की वीडियोज़ और चाहिए तो अपने भाई को सपोर्ट करो, 50 के हमें जल्दी से जल्दी कंप्लीट करने हैं। सो, मैं मिलूंगा आपको अपनी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।